तो लास्ट सेशन में हम लोग बात कर रहे थे बेसिकली <clears throat> ये प्रोग्राम था आपका, ये <clears throat> हम लोग क्लास और ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे थे, राइट। तो क्लास और ऑब्जेक्ट के बारे में आप कह रहे हैं फिर से बता दें, ठीक है बताते हैं। उससे पहले आपको एक चीज़ और बता देते हैं। <coughs> Syntax to create a class in Java. Java में क्लास बनाने का सिंटैक्स क्या होता है? क्लास कीवर्ड होता है, देन उसका आइडेंटिफायर होता है, ओपनिंग एंड क्लोजिंग होती है। ये क्लास बनाने का सिंटैक्स होता है। जहां पे ये क्लास क्या है अपने आप में कीवर्ड है, और यहां पे हमें उसका देना है आइडेंटिफायर, मतलब क्लास का नाम। और क्लास के अंदर होता क्या है? होता है डेटा मेंबर, और क्या होता है मेंबर फंक्शन। ये क्लास के अंदर होता है, डेटा मेंबर होता है और मेंबर फंक्शन होता है, है ना। और यहां पे इसको मैं क्या कर रहा हूं, एक मिनट रुक जाइए। तो एक क्लास के अंदर होता क्या है डेटा मेंबर, और ये होता है मेंबर फंक्शन, ठीक है। हर क्लास के अंदर ये होता है। और स्पेशल मेंबर फंक्शन भी होता है, special member function. Special member function में आता है, एक आता है कंस्ट्रक्टर और एक आता है इनिशियलाइजर। इनिशियलाइजर में दो पार्ट होता है, यहां पे लिख देता हूं। एक होता है इनिट ब्लॉक एंड एक होता है स्टैटिक ब्लॉक, ठीक है। अब ये सिंबल देखो मैंने हर जगह लगा दिया, आपके इनिशियलाइजर के आगे लगा दिया, डेटा मेंबर के आगे लगा दिया, मेंबर फंक्शन के आगे लगा दिया। केवल कहाँ नहीं लगाया, कंस्ट्रक्टर के आगे नहीं लगाया।
क्योंकि अगर हमें क्लास की बात करें तो क्लास के अंदर data, method, initializer, they are optional, बनाओ या ना बनाओ, but constructor is a mandatory. तो इसीलिए इस सिंबल का मतलब आप समझ लीजिएगा कि this is optional for the class, ये क्लास के लिए ऑप्शनल होता है। तो java के अंदर जब भी आप कोई क्लास बनाएंगे ना तो ऐसे ही बनाएंगे, क्लास नाम का कीवर्ड यूज करेंगे, उसका नाम लिखेंगे, प्रॉपर कन्वेंशन भी फॉलो करेंगे आप, डेटा मेंबर, मेंबर फंक्शन। इसीलिए कई बार क्लास की डेफिनेशन कई बुक में ऐसा भी लिखा होता है, class is a collection of data member and member function. तो आप ऐसा बोल सकते हो class is a collection of data member and member function, right. अब रही बात क्लास की और डेफिनेशन की, और क्लास क्यों बना, ऑब्जेक्ट क्यों आया, ये मैंने बताया था, एक बार मैं फिर से बताता हूँ। देखो सिंपल सा मतलब है, as a object oriented developer जब भी आपको कोई काम मिलेगा तो उस काम को आप मान लीजिए ऑब्जेक्टिव है आपका, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब ऑब्जेक्टिव। अब ये ऑब्जेक्टिव का नाम, ऑब्जेक्ट का नाम रियल वर्ल्ड से लिया गया है, और रियल वर्ल्ड में आने वाली हर एक चीज एक ऑब्जेक्ट मानी जाती है, ठीक है। अगर आप इंटरव्यू में जाते हो, आपसे बोला जाता है कि ऑब्जेक्ट क्या होता है बताइए, what is object, what do you mean by the term object, तो आप बोलेंगे सर ऑब्जेक्ट जो होता है वो कई तरह से एक्सप्लेन हो सकता है। ऑब्जेक्ट को हम real world point of view से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट को हम कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट को हम मेमोरी पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। From real world point of view, object is anything which exists in the real world, which we can see, touch, feel and imagine. ठीक है, अभी real world point of view से बस आप ऑब्जेक्ट का मतलब समझिए, बाकी जो व्यू है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, ये तो हो गया डेफिनेशन ऑब्जेक्ट का real world point of view से कि ऑब्जेक्ट क्या होता है। अब बात आ जाती है कि ऑब्जेक्ट का जब हमें कंसेप्ट समझ में आ गया और जब भी आपको कोई सॉफ्टवेयर बनाने के लिए मिले तो उसे क्या मान लेंगे आप, अपना ऑब्जेक्टिव मान लेंगे, और उसी ऑब्जेक्टिव को माइंड में रखते हुए आप अपना सॉफ्टवेयर डेवलप करना स्टार्ट करेंगे। अच्छा, फिर एक और चीज, हर ऑब्जेक्ट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, मैंने बताया था लास्ट टाइम पे। हर ऑब्जेक्ट की तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, पहला स्टेट, दूसरा बिहेवियर और तीसरा आइडेंटिटी। तो जब भी आपको कोई काम मिले कि ये आपको करना है, जैसे हमें क्या काम मिला था, हमें काम मिला था कि भैया मुझे एक स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को प्रिंट करके दिखानी है, एक स्कूल के अंदर कितने स्टूडेंट हैं, तो हमारा एक ऑब्जेक्टिव था।
हाँ, ऑब्जेक्ट की तीन स्टेट होती है, सॉरी तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, स्टेट, बिहेवियर, आइडेंटिटी। तो उस ऑब्जेक्ट का ये हो गया स्टेट यानी कि डेटा मेंबर, दूसरा हो गया बिहेवियर यानी कि मेंबर फंक्शन। तो ये हमारा, ये भी हमारा एक स्टेट ही है जिसको हम डेटा मेंबर बोल रहे हैं, और ये सब हमारा बिहेवियर है। ये methods is a behaviour of an object. भाई स्टूडेंट बात कर रहा है, स्टूडेंट पढ़ रहा है, या स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को हम दिखा रहे हैं, that the functionality, that the member function of an object. और ये हो गया data member of an object, data of an object. तो <clears throat> आपको कभी भी कोई भी सॉफ्टवेयर बनाने के लिए मिले तो सबसे पहले आप उसके अंदर क्या खोजिए, अपना ऑब्जेक्टिव खोजिए, ऑब्जेक्ट खोजिए कि आपको करना क्या है। जो आपको करना है उस पर्टिकुलर काम से रिलेटेड तीन कैरेक्टरिस्टिक्स निकालिए, उसका स्टेट, बिहेवियर और आइडेंटिटी, कि उस पर्टिकुलर काम के लिए आपका क्या स्टेट है, क्या बिहेवियर है और क्या आइडेंटिटी है, राइट। ये आप निकालिए। स्टेट का मतलब हो गया डेटा, आप अपना पहला डेटा निकालिए, फिर डेटा मेंबर मतलब जैसे हमने डेटा मेंबर ले लिया, नेम, मोबाइल, कॉलेज, ये सब कंपनी ने, सॉरी, रोल नंबर, एज वगैरह वगैरह, ये डेटा हो गया। बिहेवियर मतलब फंक्शनलिटी यानी मेंबर फंक्शन। मेंबर फंक्शन हमने क्या ले लिया, मेंबर फंक्शन हमने उसकी इंफॉर्मेशन को प्रिंट करनी थी तो प्रिंट इंफॉर्मेशन, रीड, चैट, ये हमने मेथड ले लिया, ठीक है। तो फिर उसके बाद प्रोग्राम बनाना स्टार्ट कर दिया। लेकिन चूंकि ये यूजर डिफाइंड डेटा है तो इसको बनाने के लिए यूजर डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर होना जरूरी है, और यूजर डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर होता है क्लास, इसलिए हम क्लास बनाते हैं। क्लास स्टूडेंट बनाया और ये जो पर्टिकुलर डेटा है इसको हमने कैटेगराइज कर दिया। तो क्लास हम इसलिए बनाते हैं ताकि हम अपने किसी भी ऑब्जेक्टिव को, किसी भी ऑब्जेक्ट को एक टेम्पलेट प्रोवाइड करा सके। जो भी हमने अपना ऑब्जेक्टिव सोचा था माइंड में, उसके लिए हमने एक टेम्पलेट क्रिएट कर दिया। तो class is a template for an object, class is a blueprint for an object, class is a collection of similar type of object. There are so many definition of a class. बाकी इसको क्लास ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि यार क्लास जो वर्ड होता है रियल वर्ड में आप देखो ना, जैसे मैंने आपको कल बताया था, ऑब्जेक्ट एक ऐसा वर्ड है जो संसार में हर रियल वर्ल्ड एंटिटी पे लगाया जा सकता है, और उनको चाहिए भी था ये कि हमें ऐसा कोई नाम जो हर संसार में हर चीज पे लगाया जा सके, ताकि आपको अलग-अलग नाम याद ना करना पड़े यार, कि अभी कोई सॉफ्टवेयर बनाने जा रहे हो तो कोई और नाम याद करो, फिर कोई सॉफ्टवेयर बनाने जा रहे हो तो फिर कोई नाम याद करो, तो ऐसे बार-बार अलग-अलग सॉफ्टवेयर बना रहे हो, अलग-अलग नाम याद करोगे तो ये तो बहुत डिफिकल्टीज होगी ना।
तो हमें एक यूनिक नेम चाहिए था, वो रियल वर्ल्ड में हमें मिला क्या, ऑब्जेक्ट। तो हम बात कर रहे थे कि अगर ऑब्जेक्ट की हम बात करें तो हर ऑब्जेक्ट की तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, state, behaviour, identity. But real world में हम ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स देख सकते हैं जो सेम टाइप के होते हैं, जिनका same behaviour, same identity, same data और सेम बिहेवियर होता है। तो वहाँ समस्या आ गई, उनको कैटेगराइज कैसे करा जाए, उनको कैटेगराइज करके एक नाम क्या दिया जाए। वो नाम क्या मिला उन्हें, क्लास, क्योंकि क्लास एक ऐसा वर्ड है जो सेम टाइप के ऑब्जेक्ट की कैटेगरी बनाता है। तो ये क्लास की डेफिनेशन। ऑब्जेक्ट की definition, object is anything which exist in the real world which we can see, touch, feel and imagine. Any real world entity known as object, है ना। ऑब्जेक्ट की एक और definition, object is a run time environment, या object is a run time entity, sorry ये बोलते हैं। क्यों बोलते हैं बात करेंगे हम। और ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन ये तो real world point of view से, कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अलग है, मेमोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अलग है, मेमोरी में इसका डेफिनेशन बदल जाता है, ठीक है। क्लास की definition, class is a blueprint for an object, class is user defined data structure, user defined data type, class is a keyword in Java by which, class is a keyword in Java which is responsible to create a block, opening closing एक ब्लॉक है in which we are doing the Java program, and every class having the data member, member function, special member function, constructor and initializer. Constructor initializer are the special member function. <clears throat> In the class everything is optional but constructor is mandatory. Constructor हर क्लास में होता ही होता है। कैसे होता है हम बात करेंगे। तो ये पूरे क्लास के अंदर ये चीजें हो सकती हैं। बताइए और क्या, और क्या जानना है ऑब्जेक्ट और क्लास के बारे में? चले आगे, बोलो भाई।
Yes sir.
ठीक है, तो <clears throat> देखिए ये तो हो गया क्लास का डेटा और मेथड। बाकी एक है हमारा मेन मेथड यहाँ पे नीचे, ये इसके बारे में भी बात करेंगे, बट अभी ये जान लो कि ये एक एंट्री पॉइंट होता है प्रोग्राम का। जेवीएम सबसे पहले इसी मेथड को प्रोग्राम में सर्च करता है। जब भी हमारा प्रोग्राम रन होता है ना, हम चाहे तो हम अपने प्रोग्राम में कुछ भी ना बनाए, nothing, no data, no method, no constructor, no initializer, कुछ भी नहीं, और हम प्रोग्राम को कंपाइल करें, राइट, तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो जाएगा।
देखिए <clears throat> बट रन नहीं होगा, because in order to run the program we must have a main method, we must required main method. Java student, ये कहेगा मेन बनाइए, प्लीज डिफाइन मेन मेथड, क्योंकि हम कंपाइल तो जावा सी से करते हैं, कंपाइलर करता है, रन जेवीएम करता है ना, तो जेवीएम को हमारी क्लास का नाम चाहिए, हमने दे दिया। उसको मेन चाहिए, नहीं दिया, इसलिए एरर है। अच्छा देखो कोई डेटा है नहीं, कोई मेथड है नहीं, लेकिन फिर भी हमारा प्रोग्राम चल रहा है। हाँ, इसके अंदर एक स्पेशल मेंबर फंक्शन यानी कंस्ट्रक्टर होता ही होता है, और वो चीज़ हम देख सकते हैं कि कैसे होता है। देखिए जब भी जावा का प्रोग्राम आप कंपाइल करते हो ना, तो कंपाइल टाइम पे कंस्ट्रक्टर आ जाता है। अब आप कंस्ट्रक्टर तो जानते नहीं होता क्या है, अब कंस्ट्रक्टर के बारे में आपको मैं बताऊंगा, बट जावा पी करके डिकम्पाइल करके आप अपने क्लास का डिकम्पाइल कर सकते हो और इस क्लास में क्या-क्या चीज़ें चेंज हुई हैं देख सकते हो। तो ये वो कंस्ट्रक्टर है जो क्लास में दिखता है, देखिए डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर जो कि कंपाइलर कंपाइल टाइम पे दे देता है। जब भी जावा का प्रोग्राम कंपाइल होता है ना, तो कंपाइलर कंपाइल टाइम पे डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर प्रोग्राम में ऐड कर देता है। तो देखिए वो चीज़ आप जावा पी से डीकम्पाइल करके देख रहे हो। मैंने बताया था जेडीके के बिन में बहुत सारे टूल होते हैं, जैसे Java C, Java P, Java doc, Java H, Java W, बहुत सारे है ना आपके टूल्स पाए जाते हैं जेडीके के बिन में। उनमें से जावा पी भी एक टूल है, इसका काम होता है किसी भी बाइट कोड को डीकम्पाइल करना। तो ये बाइट कोड को डीकम्पाइल करके आपको दिखा रहा है। <clears throat> चलिए हम बाकी चीज़ें अब इसी कंट्रोल जेड कर लेते हैं, बना लेते हैं। तो एक क्लास के अंदर हमने डेटा ले रखा है, मेथड ले रखा है, मेन मेथड भी ले लिया, मेन मेथड ताकि एंट्री पॉइंट मेंटेन हो। अब प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं। अब कंपाइल भी हो जाएगा और अब रन भी हो जाएगा, बट कोई आउटपुट नहीं आया, नो आउटपुट। वाई? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आउटपुट क्यों नहीं आया? प्रोग्राम में कुछ तो आउटपुट आना चाहिए था, क्यों नहीं आया आउटपुट?
हेलो।
हाँ जी,
कॉल ही नहीं किए।
क्या नहीं कॉल किए? मैं, हम्म? मेन मेथड तो कॉल हुआ अपने आप, मेन मेथड अपने आप कॉल हुआ। मेन मेथड कॉल हुआ या नहीं हुआ ये कैसे पता चलेगा? मेन मेथड के अंदर कोई मैसेज लिख दो, चेक, चेक करके मैंने मैसेज लिख दिया, कंपाइल किया, रन किया। देखो मेन मेथड तो कॉल हुआ, मेन मेथड को हम नहीं कॉल करते, मेन मेथड को कौन कॉल करता है? जेवीएम। मेन तो कॉल हो गया, बाकी क्यों कॉल नहीं हुआ?
क्योंकि मेन मेथड जो है ना, ये कॉन्ट्रैक्ट है between programmer and programming language. Main method एक ऐसा मेथड है जो लैंग्वेज ने बोला है कि आप बना दो, फिर मैं इसी नाम से मेथड को कॉल कर लूंगा, है ना। ये अगर इसका नाम मेन वन दे दूंगा तो ये कॉल नहीं कर पाएगा, समझ रहे हो? इसका नाम मेन ही होना चाहिए। तो मेन नाम से मेथड जेवीएम कॉल कर लेता है, लेकिन बाकी कोई मेथड को कॉल नहीं कर पाता। तो इन मेथड्स को हमें खुद कॉल करना पड़ेगा। कहाँ कॉल करना होगा? जेवीएम, जेवीएम से बोलना होगा कि भाई कॉल कर दो। तो जेवीएम इस मेथड को कॉल कर ही रहा है, तो इसी मेथड के अंदर हमें इन मेथड्स को कॉल करना होगा। सही बात है, तब ये चलेंगे। चलिए कॉल करते हैं। से मैंने चैट नाम का मेथड कॉल कर दिया। ऐसे मेथड कॉलिंग इसे बोलते हैं, method calling, C H A T chat. लेकिन ये एरर आ जाएगा, कॉल नहीं होगा। <clears throat> कह रहा है कि non static method can not be refer into the static context, ऐसे करके। क्यों भाई, क्यों नहीं कॉल हुआ?
क्लास का ऑब्जेक्ट ही नहीं बनाया, उसके रेफरेंस से कॉल करना पड़ेगा।
क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बनाया। अभी तो क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बनाया, ये कौन सी बात हुई भाई? अभी तो मैंने बताया ऑब्जेक्ट एक run time entity, real world entity होती है। Object is anything exist in the real world.
sir, Sir
हाँ हाँ हाँ,
स्टैटिक, स्टैटिक लेना पड़ेगा।
स्टैटिक लेना पड़ेगा।
वॉइड।
क्यों भाई, ये स्टैटिक क्या होता है? क्यों लेना पड़ेगा स्टैटिक? क्यों लेना पड़ेगा स्टैटिक? क्या होता है स्टैटिक? हम्म, नहीं बनाएंगे हम स्टैटिक। अब बताओ, स्टैटिक हम जानते ही नहीं है क्या होता है, हमने पढ़ा ही नहीं है। <clears throat> कैसे होगा? देखो, जैसे एज्यूम करो, एज्यूम करो कि एक स्कूल है, है ना, उसकी इन्फ-, उसके अंदर कितने स्टूडेंट हैं उनकी इंफॉर्मेशन हमें दिखानी है। अब जैसे मान लो मेरा ही स्कूल है और आप सब लोग स्टूडेंट हो, तो सबका तो अपना नाम है, सबका अपना एज है, सबका अपना मोबाइल नंबर है, सबका अपना क्लास का नाम है, सबका अपना रोल नंबर है, होगा। हर स्कूल में हर स्टूडेंट का ये डिटेल होता है। तो <clears throat> अब जैसे रवि है, निशांत है, राहुल है, देव हैं, ये सब हमारे क्या हो गए, स्टूडेंट हो गए, राइट। <clears throat> तो इनका सब, इनका एक फिजिकल एग्जिस्टेंस तो रियल वर्ल्ड में है ना, ये फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं, बिल्कुल करते हैं। ये जो प्रोग्राम हमने बनाया उन्हीं के लिए बनाया है, स्टूडेंट नाम की क्लास, उनके नेम, मोबाइल और ये सब स्टो-, स्टोर करने के लिए। लेकिन अभी हमने जो क्लास बना के और ये डेटा बना लिया और ये मेथड बना लिया, इसका मतलब ये हो गया कि हमने अपने क्लास का ब्लूप्रिंट, यानी कि हमने अपने ऑब्जेक्टिव का ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया।
जैसे जैसे ऐसे समझ लो कि हमें शाही पनीर बनाना है, शाही पनीर बनाने का नेट से रेसिपी हमने डाउनलोड किया, क्या शाही पनीर बन गया? शाही पनीर बनाने का रेसिपी नेट से डाउनलोड कर लिया, क्या शाही पनीर बन गया? नहीं ना, बनाना पड़ेगा मैनुअली। ठीक है, ठीक है, मान लो घर हमें बनाना है, घर का नक्शा हमने तैयार कर लिया, तो क्या घर बन गया? नहीं ना। तो वही चीज़ है, ये नक्शा है, ब्लूप्रिंट है। ये समझ लो कि स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को प्रिंट करने के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार किया है, ना कि अभी स्टूडेंट यहाँ आए हैं, अभी एक भी स्टूडेंट को कोई मेमोरी नहीं मिली है। अब जैसे बात यह है कि मेरे पास इस स्कूल में चालीस बच्चे हैं, चालीस बच्चों की इंफॉर्मेशन को मुझे दिखाना है, तो एक तरीका है कि मैं उनका इंफॉर्मेशन एक एक करके पेन कॉपी में नोट कर लूँ, एक तरीका है कि मैं उसको एक्सेल में मेंटेन कर लूँ, दूसरा तरीका है अगर मैं कंप्यूटर जानता हूँ तो, अगला तरीका है कि भाई उनके लिए कोई सॉफ्टवेयर बना लूँ, डेटाबेस में स्टोर कर लूँ। तो हम सॉफ्टवेयर डेवलपर है भाई, तो हम सॉफ्टवेयर बना रहे हैं उसी के लिए, समझे? हमने डेटा ले लिया, हमने मेथड ले लिया, ये हमारा डेटा हो गया और नीचे हमारा मेथड हो गया, <clears throat> right. तो हमने एक ऑब्जेक्टिव का, स्टूडेंट का, जो हमारे स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को हमें प्रिंट करके दिखाना है, उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव का डेटा और मेथड हमने ले लिया। अब डेटा और मेथड अगर हमने ले लिया और क्लास बना दिया, तो क्या हमने किसी स्टूडेंट की मेमोरी के, के लिए मेमोरी एलोकेट कर दिया? नहीं ना, नहीं किया हमने। अभी हमें कहाँ पता है कि हमारे पास कितने स्टूडेंट हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है, चालीस है, तो पता ही नहीं। क्या उनके लिए कोई मेमोरी एलोकेट हुई? नहीं, हुआ ही नहीं। अगर कॉपी में या एक्सेल सीट में किसी भी बंदे की इंफॉर्मेशन मैनेज कर रहे हो आप, तो एक्सेल में एक सेल बनता है, एक रो बनता है, जहां पे नेम के सामने नेम होगा, है ना, बिल्कुल एक तरह से एक रिकॉर्ड मेंटेन होगा ना। <clears throat> अगर, अगर एक्सेल सीट की बात करोगे तो ऐसे एक रिकॉर्ड मेंटेन होगा, ऐसे वहां पे एक सेल बनेगा, रो और कॉलम बनेगा, जिसमें आपके एक, एक किसी बंदे की इंफॉर्मेशन यहाँ पे मैप कराई जाएगी, समझ रहे हो आप? लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे तो ऐसा अभी कुछ हुआ ही नहीं है। ये हमारी मेमोरी में ऐसे जाके कोई सेल में एक रिकॉर्ड एंटर होगा, लेकिन यहाँ तो कुछ ऐसा हुआ नहीं। <clears throat> कंप्यूटर की भी तो अपनी मेमोरी है, कंप्यूटर में भी मेमोरी है, रैम और रोम। हमारे दिमाग में भी मेमोरी होती है, वहाँ पे भी ऐसे सेल बने होते हैं छोटे छोटे। अगर हमें दस इंफॉर्मेशन मैनेज करना है अपने दिमाग में, तो ऐसे हम हमारे दिमाग में वो इंफॉर्मेशन मैनेज होता है। तो ऐसे कंप्यूटर में भी तो इंफॉर्मेशन मैनेज करना चाहिए। तो कंप्यूटर के अंदर वो इंफॉर्मेशन कैसे मैनेज कराया जाए, वो मेमोरी कैसे दी जाए, ये समस्या आ गई।
तो कहीं ना कहीं इस पर्पस के लिए हमें अपने जो भी हमने अपना ऑब्जेक्टिव लिया था उस ऑब्जेक्टिव को अपने कंप्यूटर में लाना है, उसके लिए मेमोरी एलोकेट कराना है, यानी कि क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है। <clears throat> तो क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने का मतलब होता है कि मेमोरी एलोकेट करना है। क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने का मतलब कि क्लास का किसी भी ऑब्जेक्ट का फिजिकल एग्जिस्टेंस मेमोरी में लाना है, जो हमने ऑब्जेक्टिव सोचा है। अगर हमारे पास 10 स्टूडेंट है तो दसों के लिए अलग-अलग मेमोरी एलोकेट कराना होगा। 40 है तो 40 के लिए अलग-अलग मेमोरी एलोकेट कराना होगा। और ये जो मेमोरी एलोकेशन का कंसेप्ट है यही ऑब्जेक्ट क्रिएशन कहलाता है। और जब हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो मतलब खाना बन के रेडी हो गया, शाही पनीर रेडी। <clears throat> अभी तो उसका एक ढांचा बनाया गया है, अभी नेट से रेसिपी ली गई है, एक ब्लूप्रिंट तैयार करा गया है। तो इस क्लास का तब तक कोई यूज नहीं है, तब तक कोई मायने नहीं है जब तक हम क्लास का ऑब्जेक्ट ना बना लें। एक क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने से क्या फायदा होता है, इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस मेमोरी में आ जाता है, ये फिजिकली एग्जिस्ट हो जाता है। फिजिकली ऐसे एक सेल बना लेगा जहां पे आप अपने डेटा को संभाल के रख सकते हो, ये फायदा है। इसीलिए क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। कोई अगर आपसे पूछता है कि why we are creating the object of a class, तो आप बोलोगे ऐसे ही <clears throat> sir अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें तो ऑब्जेक्ट को तो हम कई तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, रियल वर्ल्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, कोडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेमोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। Real world point of view से हम पहले चीज़ों को लेते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, उसका डेटा मेथड को उठाते हैं, कैटेगराइज करने के लिए क्लास बनाते हैं और इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस मेमोरी में लाने के लिए इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। एक क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने से फायदा होता है, उस क्लास का फिजिकल एग्जिस्टेंस मेमोरी में आ जाता है और कहीं ना कहीं एक मेमोरी एलोकेशन हो जाता है। और क्लास के आने वाले जो इंस्टेंस वेरिएबल है, जो नॉन स्टैटिक डेटा है, उनको मेमोरी मिल पाता है, मेमोरी एलोकेट हो जाता है। इसलिए भाई बाकी अगर जैसे आप अभी बात कर रहे थे स्टैटिक, अगर स्टैटिक वगैरह बना लेंगे तो वो ऑब्जेक्ट से इंडिपेंडेंट हो जाएगा, वो अलग कहानी हो जाएगी। स्टैटिक बनाने का अलग, अलग ही पर्पस होता है, यहाँ पे स्टैटिक वगैरह नहीं चलेगा। स्टैटिक और ऑब्जेक्ट एक दूसरे के समझ लो कि बिल्कुल अपोजिट है। Static is independent from object. Question है कि ऑब्जेक्ट हम कितने तरीके से बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, ऑब्जेक्ट बनाने का पर्पस क्या है, मेमोरी एलोकेशन। और मेमोरी एलोकेशन कितने टाइप की होती है, दो टाइप की, स्टैटिक एंड डायनामिक।
तो आपको क्या करना है, स्टैटिकली मेमोरी एलोकेट करना है, डायनेमिकली? तो पहले ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन और डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन में डिफरेंस क्या होता है। पता है डिफरेंस आप लोगों को? एनीवन कोई बताए?
स्टैक में टॉप टू बॉटम होता है।
स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन और डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन में कुछ डिफरेंस है?
हाँ सर।
क्या डिफरेंस है?
सर कंपाइल टाइम के पहले ही जो मेमोरी लोकेशन हो जाती है उससे स्टैटिक मेमोरी लोकेशन कहते हैं। जैसे ऑब्जेक्ट का क्रिएशन और स्टैटिक ब्लॉक और यूनिट ब्लॉक जो चलते हैं सर। और जो
कंपाइल टाइम, हाँ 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 बोलिए बोलिए।
और जो रन टाइम पे चलते हैं उनका मेमोरी लोकेशन होता है, जैसे डाटा को इंटर करते हैं प्रिमिटिव डाटा टाइप, इन लोगों का जो मेमोरी लोकेशन होता है इसे डायनेमिक मेमोरी लोकेशन कह सकते हैं।
मतलब स्टैटिक में कंपाइल टाइम मेमोरी लोकेशन जो होता है, static memory location compile time पे ही हो जाता है, आप ये कह रहे हो?
हाँ सर।
कंपाइल करते ही कोड। और डायनेमिक में रन टाइम होता है जब प्रोग्राम रन होता है। ठीक है, और कोई? और कोई बताएगा?
बताइए सर।
नहीं, मैं तो बताऊंगा ही, और कोई बताए, आप लोगों में से कोई बताए। मेमोरी एलोकेशन का मतलब समझ रहे हो ना आप लोग? हम्म, मेमोरी एलोकेशन का मतलब तो समझते हो ना भाई? अभी तो बताया आपको कि भैया एक ऑब्जेक्ट, जैसे आप हो, आप एक स्टूडेंट हो, उसका एक फिजिकल एग्जिस्टेंस हमारे रैम एरिया के अंदर पहुंच जाए, ये मेमोरी एलोकेशन होता है। तो <clears throat> देखिए, मेमोरी एलोकेशन दो टाइप का होता है, सही बात है, स्टैटिक और डायनेमिक, है ना। लेकिन स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन और डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन में जो डिफरेंस है वो आप गलत बता रहे हो, है ना। तो पहले यही डिफरेंस आप जान लेते हैं। <clears throat> देखिए, जैसे आप बोल रहे हो राहुल, ऐसे ही लोग बोलते हैं कि स्टैटिक मेमोरी कंपाइल टाइम पे एलोकेट होती है और डायनेमिक मेमोरी रन टाइम पे एलोकेट होती है, ऐसे लोग बोलते हैं।
लेकिन लेकिन मुझे एक बात बताइए, मान लीजिए सी का एक प्रोग्राम मैं लिख रहा हूँ, है ना, सी का प्रोग्राम मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये ये सब बंद कर देता हूँ। ये मेरे पास डेव सी प्लस प्लस है, मैं एक सी का सिंपल सा प्रोग्राम लिख रहा हूँ, बहुत ही सिंपल सा। फाइल में गया, न्यू में गया, सोर्स फाइल में गया, यहाँ से वाइड वाइड मेन, और हमने यहाँ से ओपनिंग क्लोजिंग करी। अच्छा, सी में मेमोरी कैसे एलोकेट होती है, कंपाइल टाइम पे, रन टाइम पे? Int x is equals to ten ऐसे लिख दिया आपने, और इसको आपने सेव कर दिया। कुछ हेलो हाय लिखना है तो लिख लीजिए। प्रिंटफ सी में कैसे एलोकेट होती है भाई मेमोरी, कंपाइल टाइम पे, रन टाइम पे? Hello C
Sir compile time में ही हो जाती है।
कंपाइल टाइम पे। अच्छा जी, तो इसको सेव कर देते हैं हम। सपोज करिए हम सेव कर देते हैं इसको A B C D dot C से, है ना, A B C D dot C से हमने इसको सेव कर दिया। अच्छा, अब इस प्रोग्राम को हम क्या करेंगे, कंपाइल करेंगे। देखिए कंपाइल किया, ठीक, कंपाइल करते ही देखते कुछ बना क्या, exe file बन जाती है। देखिए exe file बन गई है। तो आपके हिसाब से अगर कंपाइल टाइम पे मेमोरी एलोकेट हो गई तो इसका मतलब ये हुआ जो आप, जो आपने प्रोग्राम बनाया है इसमें जहां पे आपने लिखा है int x is equals to ten, ये लिखा है ना int x is equal to ten, इसको अगर कंपाइल टाइम पे मेमोरी एलोकेट हो गई तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई हमारे कंप्यूटर के हमारे रैम एरिया में इंटीजर की साइज होती है दो बाइट सी के अंदर, वैसे टर्बो सी में दो होती है, जीसीसी में चार होती है, तो जीसीसी चला रहा हूं तो चार बाइट, तो चार बाइट की एक मेमोरी यहाँ पे एलोकेट हो गई और चार बाइट की मेमोरी में ये टेन जाके स्टोर हो गया, इसका मतलब यही हुआ, ठीक है। अच्छा बताओ, सी का प्रोग्राम पोर्टेबल भी होता है, एक मशीन से दूसरे मशीन पे चल जाता है अगर सेम प्लेटफॉर्म है तो। अब ये प्रोग्राम मैंने ये एक्सी फाइल पेन ड्राइव में कॉपी करके दिया, यहाँ पे जैसे मैं रन करूँगा तो ये रन हो जाएगा। ये भी इसलिए नहीं रन हो रहा है क्योंकि मैंने गेट सी एच नहीं लगाया है, गेट सी एच लगा देता हूँ और यहाँ पे कंपाइल और रन करता हूँ दोबारा, तो यहाँ देखिए रन हो जाएगा। दोबारा मैं जब भी इसको क्लिक करूँगा तो ये रन हो जाएगा और आपकी मशीन पे लेके जाऊँगा इसे चलाने तो वहाँ पे भी रन हो जाएगा।
हो जाएगा अगर सेम प्लेटफॉर्म है तो, मैं बता रहा हूं आपसे। लेकिन बात यह है कि जब आपकी मशीन में रन होने जाएगा तो मेमोरी कहां से लेके जाऊंगा? ये तो कंपाइल टाइम पे हमारे रैम में एलोकेट हो चुकी है, तो फिर आपके सिस्टम में वो कैसे जाएगी? सोचो। क्या राहुल, सही बात है? आपके सिस्टम में
सर शायद कंपाइल है सर, स्टैटिक मेमोरी लोकेशन शायद नहीं होता सर, उसे करते हैं लोग, लेकिन होता है डायनेमिक मेमोरी लोकेशन इसमें।
हाँ, तो यही चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेमोरी एलोकेशन कभी भी कंपाइल टाइम पे नहीं होती है। तो फिर कंपाइल टाइम मेमोरी एलोकेशन और रन टाइम मेमोरी एलोकेशन का कंसेप्ट कहाँ से आया आखिर? तो डिफरेंस क्या होता है दोनों में? अगर कंपाइल टाइम पे होती नहीं है, ये प्रूफ हो गया ना कि नहीं होती है, इसलिए नहीं होती है क्योंकि अगर ये हो जाएगी तो फिर मेमोरी कहाँ से लेके जाओगे दूसरे मशीन में? लेकिन ये प्रोग्राम चल भी जाता है वहां पे अगर चलाओगे तो, अगर सेम सेम प्लेटफॉर्म है तो। तो फिर बात आ जाती है कि भाई तो फिर मेमोरी का क्या कंसेप्ट है, मेमोरी कैसे एलोकेट होती है, कंपाइल टाइम का क्या मतलब है, रन टाइम का क्या मतलब है, बताइए। समझ में आया कुछ? हम्म, बताइए। हाँ जी, नहीं बताओगे?
हाँ सर।
तो कुछ तो होगा इसमें, कुछ तो डिफरेंस होगा।
हाँ सर, कुछ तो डिफरेंस है सर, बट पता नहीं है सर क्या है।
ठीक है, तो देखिए अगर मैं मेमोरी की बात करूं तो मेमोरी कभी भी, मेमोरी कभी भी कंपाइल टाइम पे एलोकेट, अगर मेमोरी कभी भी कंपाइल टाइम पे एलोकेट नहीं होती है, बट फिर भी लोग बोलते हैं कंपाइल टाइम पे मेमोरी लोकेशन होता है, रन टाइम मेमोरी लोकेशन होता है, तो इसका डिफरेंस क्या होता है, इसको एक एग्जाम्पल से बताता हूँ। एग्जाम्पल बताऊंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। एग्जाम्पल।